नमस्कार दोस्तों, आज से एक हम नया टॉपिक शुरू करते हैं, जो बहुत सारी आपने एग्ज़ामों में देखे होंगे कि जो reports आती हैं, reports पूछा जाता है कि ये रिपोर्ट है, ये किस organisation के द्वारा पब्लिश की जाती है। दोस्तों, मैंने आपके पास में यहाँ हर organisation, जो जो भी अपेक्स organisation है, उसके हिसाब से मैंने रिपोर्ट को कैटेगराइज कर दिया है कि एक organisation कौन-कौन सी रिपोर्ट पब्लिश करता है। ठीक है दोस्तों, मैं एक एक चीज़ को आपको बताते चलता हूँ। और हाँ, अगर आप तक अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब और चैनल और press the bell icon for the notification of next video. दोस्तों, सबसे पहले मैंने यहाँ पे वर्ल्ड बैंक लिया है। सबसे पहले मैंने क्या यहाँ पे लिया है, वर्ल्ड बैंक लिया है आपके लिए। तो वर्ल्ड डेवलपमेंट जो रिपोर्ट है ना, वो वर्ल्ड बैंक पब्लिश करता है। कौन पब्लिश करता है? वर्ल्ड बैंक पब्लिश करता है। और जो ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट्स है, ये भी वर्ल्ड बैंक पब्लिश करता है। और जो यहाँ पे ये वर्ल्ड डेवलपमेंट इंडेक्स है, यहाँ पे ये वर्ल्ड डेवलपमेंट इंडेक्स है, यहाँ पे ये मैं भूल गया हूँ टाइप करना, वर्ल्ड डेवलपमेंट इंडेक्स है, तो ये भी कौन करता है? वर्ल्ड बैंक पब्लिश करता है। तो दोस्तों, वर्ल्ड बैंक क्या क्या पब्लिश करता है? World development report, world economic prospect and world development index. ये जो है ना, ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा पब्लिश की जाती है। और दोस्तों, अब आते हैं हम लोग international monetary fund IMF. International monetary fund कौन कौन सी रिपोर्ट पब्लिश करता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, ये कौन पब्लिश करता है? IMF पब्लिश करता है। ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, ये कौन पब्लिश करता है? IMF पब्लिश करता है। दोस्तों, यहाँ पे मैंने हर एक ऑर्गेनाइजेशन, एक ऑर्गेनाइजेशन को पिकअप किया है और उस वो ऑर्गेनाइजेशन कौन कौन सी रिपोर्ट पब्लिश करता है उसको मैंने एक सीक्वेंस में अरेंज किया है। आइए दोस्तों, नेक्स्ट पे चलते हैं। RBI हमारे पास कितने छः या सात रिपोर्टें पब्लिश करता है, एक एक रिपोर्ट को हम बराबर देखेंगे। जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया वो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी report पब्लिश करता है, मॉनेटरी पॉलिसी ऑफ इंडिया और handbook of statistics on Indian economy. ये भी, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, इसलिए आपके लिए ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि handbook of statistics of Indian economy कौन पब्लिश करता है, तो ये RBI पब्लिश करता है। नेक्स्ट जो RBI के है, RBI भी तीन और दो और पब्लिश करता है, वो क्या है? Quarterly statistics on deposits and credit of schedule commercial bank of India, ये भी RBI के द्वारा पब्लिश की जाती है। दोस्तों, मैंने सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं, डेटे को इसलिए आपके सामने हर एक स्क्रीन पे आपके सामने अरेंज कर दिया है ताकि आप चीज़ों के नोट्स बनाइए और अच्छी तरीके से पढ़िए। आप पेन और कॉपी पे जितनी भी ये स्लाइड में जितनी भी reports और पब्लिश्ड बाय लिखी हुई हैं दोस्तों, ये आप ऐसे ही लिखिए। मेरा विश्वास करिए कि हर एक एग्ज़ाम में इससे लगभग लगभग बैंकिंग के हर एक या दो एग्ज़ाम्स के बाद ये ज़रूरी ज़रूर पूछा जाता है।
ठीक है, तो quarterly statistics on deposit and credit of scheduled commercial bank in India, ये reserve bank of India publish करता है। Report on trend and progress of banking in India, ये भी reserve bank of India publish करता है। एशियन डेवलपमेंट आउटलुक, ये एडीबी पब्लिश करता है, Asian development bank. Asian development outlook कौन पब्लिश करता है? एशियन डेवलपमेंट बैंक पब्लिश करती है। एशियन डेवलपमेंट बैंक कौन सी रिपोर्ट पब्लिश करती है? एशियन डेवलपमेंट आउटलुक पब्लिश करती है। अब दोस्तों आते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पे। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कौन कौन सी रिपोर्ट पब्लिश करता है? सबसे पहले पब्लिश करता है inclusive growth and development report. कौन सी पब्लिश करता है? Inclusive growth and development report. Engaging tomorrow consumer report, engaging tomorrow consumer report, ये भी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पब्लिश करता है। इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स, ये कौन पब्लिश करता है? World economic forum. तो दोस्तों world economic forum inclusive growth and development report, engaging tomorrow consumer report, environmental performance index, ये कौन पब्लिश करता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पब्लिश करता है। और दोस्तों कुछ है world economic forum global competitive index, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये रिपोर्ट जो है ना दोस्तों, ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये पूछी गई है। ये अभी जो है ना, एक ये और एक ये, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। Global gen global gender gap index, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा पब्लिश की जाती है। Global energy architecture performance index, ये भी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा पब्लिश की जाती है। आइए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं रिपोर्ट्स। फिर आती है ग्लोबल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रिपोर्ट, ये भी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के ही द्वारा पब्लिश की जाती है। और human capital report, human capital report ये भी आपके पास वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा पब्लिश की जाती है। Inclusive growth, inclusive growth and development report, inclusive growth and development report ये भी जो है ना, ये तुम्हारी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा पब्लिश की जाती है। किसके द्वारा पब्लिश की जाती है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। किसके द्वारा? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। नेक्स्ट पे आते हैं तो ये है ना आउटलुक ऑन ग्लोबल एजेंडा, ये भी जो दोस्त है ना, ये भी तुम्हारी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा पब्लिश की जाती है। Outlook on global agenda, the global risk report, ये जो रिपोर्ट है ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा पब्लिश की जाती है। आते हैं दोस्तों नेक्स्ट।
अब आते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, बहुत इंपॉर्टेंट है ये इंडेक्स, तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है वो यूएनडीपी के द्वारा पब्लिश की जाती है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसको हम लोग यूएनडीपी बोलते हैं। फिर आता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, ये जो है ना ये भी यूएनडीपी के द्वारा पब्लिश की जाती है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा। फिर आता है जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स, ये भी यूएनडीपी के द्वारा पब्लिश की जाती है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। तो यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा कौन कौन सी रिपोर्ट पब्लिश की जाती है? ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। दोस्त ये जो तीनों हैं यूएनडीपी के द्वारा बहुत इंपॉर्टेंट है, इनसे क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स यूएनडीपी के द्वारा, sustainable development goals United Nation development programme के द्वारा, जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स ये भी United Nation development programme UNDP के द्वारा। नेक्स्ट पे आते हैं, एक लिखा है global hunger index. Global hunger index जो है ना वो international food policy research institute के द्वारा पब्लिश किया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ग्लोबल हंगर इंडेक्स, ये international food policy research institute के द्वारा किया जाता है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स ये I N S E A D के द्वारा किया जाता है। इसका दोस्तों मैंने जान के फुल फॉर्म नहीं लिखा हुआ है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये कमेंट करके बताइए कि I N S E A D का फुल फॉर्म क्या होता है, ग्लोबल इनो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं world economic situation and prospects. ये दोस्तों यूएन करता है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन करता है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन करता है world economic situation and prospects. Next पे आते हैं economic freedom index. Economic freedom index कौन पब्लिश करता है? द हेरिटेज फाउंडेशन करता है, द हेरिटेज फाउंडेशन करता है, द हेरिटेज फाउंडेशन करता है आपके पास में। फिर आता है world happiness report. World happiness report कौन पब्लिश करता है आपके पास में? S D S N, sustainable development solution network, बहुत इंपॉर्टेंट है ये ऑर्गेनाइजेशन भी पब्लिश जिसके द्वारा किया जाता है, और इसका full form sustainable development solution network क्या पब्लिश करता है? Global happiness report. Thank you दोस्तों, जितनी भी reports थी मैंने एक एक करके पब्लिश कर दिया आपके सामने। जैसे जैसे मैं आपको कुछ एक बार और इम्पोर्टेंट बता दे रहा हूँ। World economic outlook IMF public publish करता है। वर्ल्ड बैंक जो है ना वो दो तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट करता है। एक तो मैंने लिखी भी नहीं, easy of doing business index, ये लिखा हुआ है मैंने, वर्ल्ड बैंक पब्लिश करता है। दूसरा लिखा है ग्लोबल डेवलपमेंट इंडेक्स, ये वर्ल्ड बैंक पब्लिश करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक लिखा है हमने वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट, ये अंकटॉड करता है। वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है? अंकटॉड पब्लिश करता है। That is the very most important. UNDP की दो रिपोर्टें हैं जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दोस्तों। मैं ये अब बोल वो चीज़ रहा हूँ जो एग्जाम में अभी तक सबसे ज़्यादा पूछी गई है।
ग्लोबल डेवलपमेंट रिपोर्ट ये यूएनडीपी करता है, United Nation Development Programme. Gender inequality index ये भी United Nation Development Programme UNDP publish करता है। दोस्तों वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम दो सबसे इंपॉर्टेंट जो अब मैं दो बोल रहा हूँ, जो एग्जाम ओरिएंटेड हैं, global competitiveness index, global gender gap index, ये दोनों वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम करता है। एक दोस्तों मैंने इन स्लाइड पे नहीं ऐड किया है, उसको आप लिखिए ग्लोबल करप्शन इंडेक्स, सबसे इंपॉर्टेंट है ग्लोबल करप्शन इंडेक्स, ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पब्लिश करता है। एक और मैंने नहीं बताया आपको, वो है global peace index. Global peace index institute for economic and peace publish करता है। और दोस्तों global hunger index I F P R I, जिसको हम लोग बोलते हैं international food policy research institute, international food policy research institute global hunger index publish करता है। और world economic outlook IMF publish करता है। थैंक यू दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और चैनल, और हाँ दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक कमेंट ज़रूर आपकी तरफ से मैं चाहता हूँ, और आप लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें। Thank you.